हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने वाले हैं पालक आलू की सूखी सब्ज़ी। थोड़ी सी अलग तरीके से मैंने इसे बनाया है, बहुत ही टेस्टी लगेगी। जो नहीं खाते पालक आलू, वो भी बहुत ही पसंद करेंगे। बनाना आसान है दोस्तों तो इसे आप फुल वॉच कीजिएगा मेरी आज की रेसिपी को। पालक आलू की कई सारी रेसिपी दोस्तों आपने बनाई होगी। आज की मेरी इस रेसिपी को इस तरह से बना कर देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार बनेगी। बनाना आसान है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा आज की मेरी इस रेसिपी को। तो यहाँ पे मैं पालक ली है दोस्तों और इसमें बहुत सारी मिट्टी थी, इसे अच्छे से धुल लेते हैं दोस्तों, अच्छे से साफ़ हो जाएगी। पानी निकल जाने के बाद फिर इसके बाद हम इसे कट करेंगे। तो थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देते हैं छलनी में रख के, जिससे पानी है सारा निकल जाए। तो दोस्तों पालक की कई सारी ऐसी रेसिपी हैं जो कि मेरे चैनल पर हैं, आप ज़रूर देखिएगा, वो भी आपको बहुत ही पसंद आएँगी। तो मैंने एक टोकरी में इसे रख दिया है, पानी निचड़ जाए उसके बाद हम इसे कट कर देंगे। चार आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के और अब क्या करेंगे, हम इसे कट कर लेते हैं। तो जैसा भी आपका मन करे वैसा आप इसे कट कर सकते हैं। मैं तो इसे छोटे टुकड़ों में कट कर रही हूँ कुछ इस तरह से। तो आप इस तरह से बना कर देखिए दोस्तों, थोड़ा सा अलग तरीका है इसे बनाने का, लेकिन लगती बहुत ही टेस्टी है। ज़रूर बनाइएगा, सभी को पसंद आएगी और जो पालक नहीं खाते वो भी पसंद करेंगे। तो इस तरह से मेरी वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और आप मेरी इस चैनल से जुड़े रहें दोस्तों। अगर आपने मेरा चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। तो ये देखिए आलू मैंने कट कर लिए हैं और एक पैन रख दिया है और उसमें डाल देते हैं दो से तीन चम्मच ऑयल। ऑयल डालने के बाद अब ये जो आलू मैंने कट किए थे वो इसमें डाल के थोड़ी देर हम इन्हें भून लेते हैं, यानी ये हल्का सा अच्छा सा कलर आ जाए तब तक इसे भून लेते हैं। आलू जब तक भून रहे हैं हम पालक कट कर लेते हैं, बीच-बीच में इसे चलाते भी जाएँगे, अच्छा सा कलर आ जाए तब तक इसे भून लेते हैं। तो बस अब ये पालक है, अच्छा पानी से जड़ गया है इसमें, तो बस इसे हम कट कर लेते हैं। तो बस बारीक कट कर लीजिए इस तरह से, बहुत ही बढ़िया और हेल्दी सब्जी बनके तैयार होगी दोस्तों और देखने में ही बहुत ही मज़ेदार लगेगी। तो बस इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे सारी पालक को। और पालक तो बहुत ही बढ़िया लगती है, हेल्दी होती है दोस्तों। अगर आप मेरे इस तरीके से बनाएंगे तो ये बहुत ही पसंद करेंगे, हर बार इसी तरह से बनाने की फरमाइश करेंगे दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार। तो ये देखिए पालक को मैंने कट कर लिया है, आलू भी साथ-साथ मैं देखती जा रही हूँ जिससे ये जले नहीं। और आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आया है, ऊपर से थोड़े से क्रिस्पी हो गए हैं, यानी सुनहरे भी हो गए हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया, लेकिन इसे मैंने अभी पूरा नहीं पकाया। अब इन्हें निकाल लेते हैं, उसी पैन में हम पालक डाल देते हैं। पालक को भी हम हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। तो इस तरह से बनाकर देखिए दोस्तों, आपने कई बार कई तरीके से पालक की, आलू की, सूखी सब्ज़ी बनाई होगी या फिर और भी कई सारी रेसिपी बनाई होगी, लेकिन इस तरीके से बनाकर देखिएगा, बहुत ही पसंद आएगी। बनाने में आसान है और झटपट बन जाती है। तो ये देखिए, थोड़ी देर मैंने इसे भून लिया था, पालक सॉफ्ट हो गई है, यानी इसकी क्वांटिटी है बहुत ही कम हो गई है। पहले फूली फूली सी थी, लेकिन ये थोड़ी सी पक जाती है तो काफ़ी कम हो जाती है। तो मैंने इसे बिल्कुल सिंपल तरीके से ही भूना है, कोई मसाले वगैरह भी नहीं डाले और इसे हल्का सा सॉफ्ट किया है। और अब उसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। फिर से मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल के जीरा हींग डाल देंगे, यानी इसका तड़का बढ़िया सा लगाएँगे, जिससे बहुत ही मज़ेदार लगेगी। तो यहाँ पे मैंने कुछ लहसुन की कलियाँ डाल दी हैं, साथ ही साथ अब इसे हम भून लेते हैं। तो दोस्तों, अभी तो नवरात्रे चल रहे हैं, ये मेरी बहुत पहले की रेसिपी बनी हुई थी। अगर आप अभी बनाना चाहते हैं और लहसुन प्याज नहीं खाते तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये वीडियो मैंने बहुत ही पहले बनाई हुई थी, लेकिन आज मैं इसे अपलोड कर रही हूँ। तो अब इसमें डाल देती हूँ दो से तीन ये सूखी लाल मिर्च, जिसे मैंने दो दो टुकड़ों में कट कर लिया है, और बस इसे भून लेते हैं। और उसके बाद अब इसमें हम प्याज डाल देते हैं।